हेलो वेलकम स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे class seventh MP board Sanskrit Surbhi ही chapter 14 लोकमान्य तिलकः उसके Exercise को। सो स्टूडेंट्स जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और कोई भी डाउट या क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में पुट कर दीजिए। आज हम अभ्यास को देखने जा रहे हैं। देखिए, पहला जो आपका क्वेश्चन है, एक पदेन उत्तरम लिखत, मीन्स वन वर्ड आंसर आपको लिखना है। तो पहला देखिए, क लोकमान्य तिलकः कः आसीत्, कि लोकमान्य तिलक कौन थे? तो क्या होगा आंसर आपका? महान देशभक्त। देशभक्त। आपको बस इतना ही आंसर लिखना है, इसके अलावा कुछ भी नहीं लिखना है। देशभक्त में आपको विसर्ग लगाना है, क्योंकि यहाँ पे वन वर्ड आंसर बोला है, इसीलिए वन वर्ड में ही लिखेंगे महान देशभक्त एक साथ, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, जिनको अभी तक ये चैप्टर क्लियर नहीं है, इस चैप्टर का जो translation है उसका वीडियो अपलोडेड है, मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में पुट कर दिया है। आप डायरेक्ट इसके translation वीडियो तक पहुंच सकते हैं और वहां से उसको देखिए, चैप्टर को क्लियर कीजिए पहले, फिर आप Exercise करना, देखना बहुत आसान हो जाएगा। तो पहले का आपका आंसर हो गया लोकमान्य तिलकः कः आसीत्, तो महान देशभक्तः। कि जो लोकमान्य तिलक थे वो कौन थे? वो महान देशभक्त थे। नेक्स्ट देखिए, तिलकः केन उपाधिना विभूषितः, कि जो लोकमान्य तिलक थे वो तिलक किस उपाधि से विभूषित थे? मतलब कि तिलक जो थे वो किस उपाधि से विभूषित थे? तो फिर किससे थे? लोकमान्य, लोकमान्य, ये उनको उपाधि मिली थी लोकमान्य। अब इसके साथ चाहे तो आप इति लगा दीजिए, वरना लोकमान्य लिखेंगे वो भी सही है। तो किस उपाधि से विभूषित थे वो? लोकमान्य इति, मीन्स इस उपाधि से। थर्ड देखिए, तिलकस्य प्रभावेण देशे का संजाता, कि तिलक के प्रभाव से देश में क्या हो गई? आंसर होगा आपका नवचेतना।
नई चेतना मीन्स लोग धीरे धीरे अवेयर होने लगे कि जो फ्रीडम है उसके बारे में लोग सोचने लगे, अवेयर हो गए। नवचेतना मीन्स लोकमान्य तिलक ने क्या किया, उनमें चेतना जगाई। तो आंसर आपका हो जाएगा नवचेतना। फिर फोर्थ देखिए, क्वेश्चन वन का फोर्थ जो पार्ट है वो देखिए। तिलकः कस्मिन् मासे दिवंगतः। तिलक किस महीने में स्वर्गवासी हो गए, मीन्स किस महीने में उनकी मृत्यु हो गई। तो आपका आंसर है अगस्त मासे। अगस्त मासे, अगस्त के महीने में, अगस्त मासे। लास्ट देखिए एक पदेन उत्तरत का। कस्य सहायतां प्रभुः करोति। किसकी सहायता प्रभु करते हैं? तो किसकी सहायता? कर्मशीलस्य, जो कर्मशील होता है, जो मेहनत करता है, जो अपने काम को इम्पोर्टेंस देता है, उसकी सहायता भगवान भी करते हैं। तो यहाँ पे पूछा है कस्य सहायता, तो कर्मशीलस्य, आंसर आपका हो जाएगा कर्मशीलस्य। प्रश्न टू देखिए, एक वाक्येन उत्तरम लिखत। अब आपको फुल सेंटेंस में उत्तर लिखना है। पहले तो वन वर्ड में लिख लिया था, अब आपको कंप्लीट सेंटेंस में आंसर देना है। अब लिखिए, देखिए क जो है तिलकस्य जन्मस्थानं कुत्र अस्ति, तिलक का जन्म स्थान कहाँ है। तो आप पहले क्वेश्चन से लिखेंगे तिलकस्य जन्मस्थानम, पहले क्वेश्चन से लिखेंगे तिलकस्य जन्मस्थानम, फिर आगे आप लिखेंगे महाराष्ट्र, इसके साथ ही प्रांते, महाराष्ट्र प्रांते एक साथ रत्नगिरी, रत्नगिरी, रत्नगिरी मंडले, मंडले अस्ति। तो आपका पूरा आंसर क्या हो जाएगा कि तिलकस्य जन्मस्थानं महाराष्ट्र प्रांते रत्नगिरी मंडले अस्ति। मीन्स तिलक का जन्म स्थान महाराष्ट्र प्रांत के रत्नगिरी मंडल में है।
फिर नेक्स्ट देखिए, तिलकस्य जनकः कः आसीत्? तिलक के या bal gangadhar tilak के पिता कौन थे? तो इसमें भी आप क्वेश्चन से लिखेंगे तिलकस्य जनकः, पहले इतना लिखेंगे तिलकस्य जनकः, उसके बाद फिर लिखेंगे गंगाधरः, गंगाधरः एकः कुशलः कुशलः शिक्षकः शिक्षकः लेखकः लेखकः च आसीत्, च आसीत्। तो पूरा सेंटेंस एक बार सुन लीजिए कि तिलकस्य जनकः गंगाधरः एकः कुशलः शिक्षकः लेखकः च आसीत्। मीन्स तिलक के पिता गंगाधर एक कुशल शिक्षक, मतलब अच्छे शिक्षक, पारंगत शिक्षक और लेखक थे। अब यहाँ पे देखिए कि उनके पिता के नाम के साथ उनका कर्म भी लिखा है, वो इसीलिए क्योंकि यहाँ पे ये नहीं पूछा कि तिलक के पिता का नाम क्या था, यहाँ पे ये पूछा गया है कि तिलक के पिता कौन थे, तो इसलिए उनका नाम तो पहले गंगाधर था तो गंगाधर लिख लिया, उसके बाद वो कुशल शिक्षक और लेखक थे, वो भी हमने साथ में लिख लिया। तो इसलिए एक बार दोबारा से देख लीजिए क्योंकि एक सेंटेंस में लिखना है। तिलकस्य जनकः गंगाधरः एकः कुशलः शिक्षकः लेखकः च आसीत्। आगे देखिए, तिलकः छात्र जीवने कम निश्चयम् अकरोत्। तिलक ने छात्र जीवन में क्या निश्चय किया था? तो क्या निश्चय किया था, चलिए वो देखते हैं आपके चैप्टर में से ही। ये देखिए, यहाँ पे पहले है सह, तो यहाँ पे सह को काट कर आप तिलकः लिखेंगे, तिलकः। फिर तिलकः छात्र जीवने एव निश्चयम् अकरोत् या निश्चयम् अकरोत्, एवं छोड़ भी दे तो भी चलेगा, निश्चयम् अकरोत् यत् अहं शासकीय सेवां न करिष्यामि, आजीवनं भारतस्य स्वतंत्रतायाः कृते संघर्षं करिष्यामि च इति। आपका पूरा आंसर हो जाएगा ये। देखिए, तिलकः छात्र जीवने निश्चयम् अकरोत् यत् अहं शासकीय सेवां न करिष्यामि, आजीवनं भारतस्य स्वतंत्रतायाः कृते संघर्षं करिष्यामि च। मीन्स तिलक ने छात्र जीवन में निश्चय किया कि मैं शासकीय सेवा नहीं करूँगा, मीन्स मैं अंग्रेज़ों के लिए कोई काम या जॉब नहीं करूँगा, उनकी सेवा नहीं करूँगा। आजीवन मीन्स जीवन भर जब तक जीऊँगा भारत की स्वतंत्रता के लिए संघर्ष करूँगा या फिर संघर्ष करता रहूँगा। चलिए आगे चलते हैं। सो स्टूडेंट्स, जिन्होंने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कोई भी डाउट या क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में पुट कर दीजिए। और अगर आपको इस चैप्टर का translation क्लियर नहीं है, हिंदी में मीनिंग क्लियर नहीं है, तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में पुट कर दिया है, आप वहां से डायरेक्ट वीडियो तक पहुंच सकते हैं। तो उस वीडियो को देखिए, कुछ सीखिए, जानिए, अपने डाउट्स क्लियर कीजिए और फिर इस Exercise को देखना आप। आगे चलते हैं। तिलकेन कः ग्रंथः रचितः? तिलक ने किस ग्रंथ की रचना की? तो तिलकेन गीता रहस्य, गीता रहस्य, गीता रहस्य नामक ग्रंथम अरचयत। आप लिख लीजिए क्योंकि आपको कंप्लीट सेंटेंस में लिखना है। तो पहले लिखेंगे तिलकेन, फिर गीता रहस्य इन्वर्टेड कॉमा में नामक ग्रंथम अरचयत। तिलक ने गीता रहस्य नामक ग्रंथ की रचना की। लास्ट देखिए क्वेश्चन टू का, तिलकः किम अघोषयत? तिलक ने क्या घोषणा की? तो पहले आप क्वेश्चन से लिखेंगे तिलकः अघोषयत, उसके बाद लिखेंगे स्वराज्य, स्वराज्य मम, मम जन्म सिद्ध, जन्म सिद्ध अधिकारः अधिकारः अस्ति। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? तिलकः अघोषयत् स्वराज्य मम जन्मसिद्धः अधिकारः अस्ति। मीन्स तिलक ने घोषणा की स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। I hope students आप लोगों को इतना क्लियर है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री में चलते हैं। रेखांकित पदम आश्रित्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। मीन्स रेखांकित पद के हिसाब से जो भी वर्ड अंडरलाइन किया हुआ है उसके हिसाब से आपको प्रश्न निर्माण करना है। पहला है लोकमान्य तिलकः महान, क्या थे वो? लोकमान्य तिलकः महान देशभक्तः आसीत्। लोकमान्य तिलक महान देशभक्त थे। अब अंडरलाइन किया हुआ है लोकमान्य तिलक, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? लोकमान्य तिलक की जगह पे कह। आपका क्वेश्चन फॉर्म में क्या बनेगा? कह महान देशभक्तः आसीत्। कौन महान देशभक्त थे? तभी आपका आंसर हो जाएगा लोकमान्य तिलक महान देशभक्त थे। तो पहले का आपका हो जाएगा कह। सेकंड देखिए, तिलकः राष्ट्र सेवायाः कृते संलग्नः अभवत्। तिलक जो थे वो राष्ट्र सेवा के लिए संलग्न हो गए। तो राष्ट्र सेवायाः ये हो जाएगा कस्याः। कस्याः, कस्याः इसलिए क्योंकि राष्ट्र सेवा जो है वो स्त्रीलिंग में है, इसीलिए कस्याः, कस्याः कृते किसके लिए, तो यहाँ पे षष्ठी विभक्ति है राष्ट्र सेवायाः, तो उसकी जगह पे किम शब्द रूप अगर षष्ठी विभक्ति स्त्रीलिंग करेंगे तो कस्याः। तो आपका जो सेंटेंस है प्रश्न बनाने के बाद वो बनेगा तिलकः कस्याः कृते संलग्नः अभवत्। तिलक किसके लिए संलग्न हो गए। आगे देखिए थर्ड, जनजागरणस्य कृते सः शिवराज उत्सवस्य गणेश उत्सवस्य च प्रारंभम् अकरोत्। जन जागरण के लिए मीन्स लोगों को जागृत करने के लिए, अवेयर करने के लिए उन्होंने शिवराजोत्सव और गणेश उत्सव का आरंभ किया।
तो जन जागरणस्य इसका हो जाएगा कस्य। ये तो बिल्कुल आपको क्लियर है क्योंकि ये षष्ठी विभक्ति एक वचन पुल्लिंग में है। जन जागरणस्य कस्य। उसके बाद है कर्मशीलस्य सहायतां प्रभुः करोति। कर्मशील की सहायता प्रभु करते हैं। तो इसका भी आंसर हो जाएगा आपका कस्य। तो पूरा क्या होगा? कस्य सहायतां प्रभुः करोति। किसकी सहायता प्रभु करते हैं? प्रश्न निर्माण का लास्ट देखिए। तिलकः भारत बालस्य तिलकम इति भाति। मीन्स तिलक जो थे वो भारत के तिलक की तरह थे। तो तिलकः इनकी जगह क्या हो जाएगा? कह। तो आपका जो सेंटेंस बनेगा वो बनेगा कह भारत बालस्य तिलकम इव भाति। I hope students आप लोगों को क्वेश्चन नंबर थ्री भी क्लियर है। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। अधोलिखित पदानां पर्यायवाची पदानि लिखत। कि इनके पर्यायवाची पद लिखने हैं, सिनोनिम्स लिखने हैं, समानार्थक शब्द लिखने हैं। फर्स्ट है जनकः। तो जनकः, जनक कहते ही हमें क्या वर्ड याद आता है? पिता। तो जनकः का हो जाएगा पिता। फिर निर्भयः, निर्भय का क्या अर्थ है? भय रहितः, भय रहितः, भय से रहित अर्थात निर्भय। फिर आपका है मिथ्या, मिथ्या अर्थात असत्यम, असत्यम, सत्यम मतलब सच है, अब मिथ्या है जो सत्य नहीं है इसलिए हो जाएगा असत्यम। फिर परमेश्वरः, परमेश्वर, तो परमेश्वर का क्या हो जाएगा अर्थ? परमात्मा, भगवान, परमात्मा। और लास्ट आपका भालाह, भालह अर्थात मस्तक, मस्तक, मस्तकः। फिफ्थ का आंसर हो जाएगा मस्तकः, क्योंकि ऊपर आपका लाइन था ना तिलकः भारत भालस्य तिलकम इव भाति, कि तिलक जो थे वो भारत के मस्तक के अर्थात भारत के तिलक की तरह थे, तो इसीलिए भालह अर्थात मस्तकः में सर, हेड। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, अधोलिखित पदानां विलोम पदानि लिखत। अब नीचे लिखे हुए जो वर्ड्स हैं उनके विलोम पद लिखने हैं, अपोजिट एंटोनिम्स लिखने हैं। अभी हमने पहले ऊपर सिनोनिम्स किया है और अब एंटोनिम्स करेंगे। तो पहले देखिए निर्दोषः, तो इसका हो जाएगा सदोषः। जो निर्दोष था, बेगुनाह था, अब सदोष मीन्स दोष के साथ है। फिर है स्वतंत्रता, तो इसका क्या हो जाएगा? परतंत्रता, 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 जिनको क्लियर नहीं है राइटिंग वो सुनकर लिखिए परतंत्रता। फिर अस्ति नास्ति है, अस्ति मीन्स है, नास्ति मीन्स नहीं है, न प्लस अस्ति नहीं है। फिर जन्म, जन्म का क्या हो जाएगा? ये तो आसान है, मरणम। और उसके बाद उद्यमहीनः, उद्यमहीन का क्या हो जाएगा? कर्मशील। उद्यमहीन मीन्स जो मेहनत नहीं करते, बिल्कुल मेहनत से हीन है, तो इसलिए इसका क्या हो जाएगा? कर्मशीलः, जो हमेशा कर्म में लगा रहता है। क्योंकि हम विलोम शब्द कर रहे थे तो इसलिए उद्यमहीनः का हो जाएगा कर्मशीलः। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, उचित शब्देन रिक्त स्थानानि पुरयत। मीन्स जो आपको सही लग रहा है वो उचित, सही मतलब आपको लग रहा है, सिर्फ ये नहीं कि आपको सही भी लगे और सही हो भी, उस शब्द से इन ब्लैंक्स को फिल करना है। पहले देखिए ब्रैकेट में क्या क्या दिया हुआ है। लोकमान्यः भारत बालस्य अस्माकं संलग्नः और अगस्त मासस्य। अब पहले देखिए कि आप सारे पढ़ लीजिए, अगर आपको नहीं समझ आ रहा है कि किसका क्या होगा तो सारे पढ़ लीजिए। पहला क्या है? तिलकः राष्ट्र सेवायाः कृते डैश अभवत्, तिलक राष्ट्र सेवा के लिए डैश हुए। सेकंड होगा आपका तिलकः महोदयः डैश देशस्य गौरवम। तिलक महोदय, तिलक महोदय क्या है कि डैश देश के गौरव है। थर्ड है डैश प्रथम दिनांके, डैश के बाद मतलब एक तारीख को 1920 तमे वर्षे, 1920 तम वर्ष में मतलब उस ईयर में सह दिवंगतः, उनकी मृत्यु हो गई। फोर्थ, तिलकः डैश तिलकम इव भाति, कि तिलक डैश तिलक के तरह थे। और फिफ्थ है आपका सह डैश इति उपाधिना विभूषितः, वह डैश उपाधि से विभूषित हुए थे। अब आपके लिए सबके सबसे आसान क्या रहेगा? फिफ्थ, यहाँ पे कि वो किस उपाधि से विभूषित हुए थे, तो किस उपाधि से? लोकमान्य। आपका जो फिफ्थ वाला हो जाएगा लोकमान्य। फिर देखिए लोकमान्य एक आपका हो गया, बाकी चार बचे हुए हैं। फिर उसके ऊपर वाला देखिए तिलकः डैश तिलकमिव भाति, तो इसका क्या होगा? आप तो, आपको तो पता ही है कि तिलकः भारत भालस्य तिलकम इव भाति, तो फोर्थ आपका हो जाएगा भारत भालस्य।
अब बाकी बचे तीन, अस्माकम, संलग्नः और अगस्त मासस्य। अब अगस्त महीने की बात हो रही है, मतलब किसी डेट की बात हो रही है, तो डेट किस में आ सकता है आपका कि ये देखिए थर्ड जो है प्रथम दिनांके 1920 तमे वर्षे सह दिवंगतः, तो इसमें आपका आ जाएगा क्या है ये थर्ड। तो थर्ड क्या है, अगस्त मासस्य प्रथम दिनांके 1920 तमे वर्षे सह दिवंगतः। अगस्त महीने के एक तारीख को प्रथम दिनांक में 1920 तम वर्ष में उनकी मृत्यु हो गई। अब बचे बाकी दो, अस्माकम और संलग्नः। तो पहला देखिए अब तिलकः राष्ट्र सेवायाः कृते डैश अभवत्। क्या इसमें अस्माकम हो सकता है? नहीं हो सकता, इसलिए आपका हो जाएगा संलग्न पहला और बाकी बचा हुआ एक ही है तो हो जाएगा अस्माकम। तो पहला आपका क्या होगा, तिलकः राष्ट्र सेवायाः कृते संलग्नः अभवत्। सेकंड होगा आपका तिलक महोदयः अस्माकं देशस्य गौरवम। थर्ड होगा आपका अगस्त मासस्य, फोर्थ होगा आपका भारत बालस्य और fifth Lokmanya. I hope students आप लोगों को ये क्वेश्चन भी क्लियर है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, संधिम कुरुत मीन्स संधि करना है, दोनों को जोड़ना है। शिवराज उत्सव, तो इसका आपका क्या हो जाएगा, शिवराज प्लस उत्सव, तो ये आपका हो जाएगा शिव राजोत्सव। अ प्लस उ इज इक्वल टू ओ, शिवराजोत्सव। फिर सेकंड है आपका देखिए गणेश प्लस उत्सव, तो वही सेम हो जाएगा गणेशोत्सव। अ प्लस उ इज इक्वल टू ओ। फिर आपका देखिए तस्य प्लस उपरि, ये भी आपका हो जाएगा तस्योपरि, तस्योपरि। फिर परम प्लस आत्मा, ये हो जाएगा आपका परमात्मा, परमात्मा। और लास्ट देखिए परम प्लस ईश्वरः, ये आपका हो जाएगा परमेश्वरः।
अ प्लस बड़ी इज इक्वल टू ए, परमेश्वरः। तो संधि के जो क्वेश्चंस थे काफ़ी आसान थे। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट और ये आपका लास्ट क्वेश्चन है। चतुर्थी विभक्तेः स्थाने षष्ठी विभक्तया सह कृते इति शब्दं योजयित्वा लिखितुं शक्नुमः। मीन्स अब चतुर्थी विभक्ति की जगह, अब यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन दी जा रही है कि चतुर्थी विभक्ति की जगह, मतलब जहाँ पे हम चतुर्थी करना चाहते हैं उसकी जगह षष्ठी विभक्ति यूज़ करके और उसके साथ अगर हम कृत्य लगा दें तो दोनों का मीनिंग सेम हो जाएगा। और एग्जाम्पल के लिए भी दिया है देखिए कि देशाय मीन्स देश के लिए, और इसकी जगह पे देशाय जो है वो चतुर्थी विभक्ति में है। चतुर्थी विभक्ति को अगर हम षष्ठी कर दें मतलब देशस्य, देशाय देश के लिए, और देशस्य मतलब देश के या देश का, और उसके साथ अगर हम कृते लगा दें तो ये भी हो जाता है देश के लिए, देश के कृते मीन्स देश के लिए, देशस्य कृते। तो ऐसे ही आपको बाकी भी करने आए। त्यागाय, तो ये आपका हो जाएगा त्यागस्य कृते, त्यागस्य कृते, त्याग के लिए। ग्रामाय, ये आपका हो जाएगा ग्रामस्य कृते, गांव के लिए। फिर नगराय, तो इसका हो जाएगा नगरस्य कृते, नगर के लिए। फिर विद्यालयाय, तो इसका आपका हो जाएगा विद्यालयस्य कृते। सब में देखिए षष्ठी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति के साथ कृते किया है, जिसकी वजह से दोनों ही मीनिंग सेम हो रहे हैं। और लास्ट देखिए समाजाय मीन्स समाज के लिए, सोसाइटी के लिए, तो ये आपका हो जाएगा समाजस्य कृते। I hope students आप लोगों को ये Exercise, ये अभ्यास बिल्कुल क्लियर है। फिर भी अगर कोई डाउट या क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में पुट कर दीजिए। और जिन्होंने अभी तक इस चैप्टर के translation को नहीं देखा है उसकी वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में पुट कर दिया है, आप वहां से डायरेक्ट वीडियो तक पहुंच सकते हैं। वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.